ऑलो फ्रेंट्स वेल्कम बैकक तो माँ यूट्यूब चैनल अनूज हपूंक ग्राम तो फ्रेंट्स देखिए अज मैं ने हम पर काफी इन गार्डन की है तो अभी देखिं लोक कशीजन चल रहा है और हम सभी लोक को काफी यूज़ करते है तो तो मैं लोक्यों को घर में किस को चील लिया है और दूसरी लोकी को मैं यहाँ पर नहीं चीलूंगी। तो देखिए अभी हम लोकी को कर लेँगे। अब यहाँ डीन गहारी नजाची लेज किता यहाँ विलोगी केकी हैं। अब यहाँ लोकी को चाप का लेते हैं। जुस हमारी हैल्थ के लिए भौछी अच्छा होता है है लोघ्गर ब्रीज में रख देंगे अभी हम ग्राइंडर में डालकर लोघ्गर को अच्छे से बारें कीस लेंगे जदली श्रयमति भी प नलेंगे मोंन पहीं fert वी से जोड़ करना ही नहीं चाहिए। यह हमें बहुत सारी विमारियों से बचाता है, अभी देखिए हमने बगोने पर एक पतला कपड़ा दुपटे वाला डालकर लौकी को अच्छे से छान दिया है, अभी देखिए हम छानने के लिए इस तरह से दिरे-दिरे से निचोड लेंगे, और हमारी हमने आपर दो लोकि अभी देखिए हम इस तरह से डैकुरेट कर देंगे ताकि देखने में भी सुन्दर लगे और बच्चे और बड़े इसे सभी बहुत अच्छे मन से पी लेते हैं, तो देखिए इसका भी जो गूदा बचा है इसे भी हम वेश्ट फैंकेंगे नहीं, इसे में आटे में नोर गूंद लिया है, थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए, तो देखिए अभी हम इसको रोटी बराने के लिए तयार है, रख देते हैं, और अभी जब इसकी छिलके बचे हैं, उनसे हम देखिए पैरो में उतनी, काई बार पैरो में तल्वों में बहुत ज़दा गर्मी हो जाती है, तो उस गर्मी को दूर करने के लिए लोकी के छिलके इस तरह से यूज कीजिए, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आई हो, तो वीडियो को लाइक कीजिए, और हमारी चैनल को, अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है, तो कर लिजिए, तो फ्रें आपन्स पके लिए के लिए और हमारी लाओे